साथियों, मैं विवेक उपाध्याय एक बार फिर से आप सभी का अपने YouTube चैनल VIVEK SHAKTI में हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, हम लोग जो है पहले लेक्चर में जो है हम लोग कार्बोहाइड्रेट के बारे में पढ़ रहे थे और उसके पहले हम लोग पोषण पढ़े थे। तो कार्बोहाइड्रेट में हम लोग जो है प्रकृति में कार्बोहाइड्रेट, मैंने आपको बताया था कि प्रकृति में कार्बोहाइड्रेट जो है वो तीन रूपों में पाया जाता है। तो आइए हम लोग जो है शुरू करते हैं आज की क्लास को। जैसे कार्बोहाइड्रेट था, मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था कि यह जो है कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन ये तीन तत्वों से मिलकर बना होता है, जिसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात जो है वो दो अनुपात एक का होता है। और मैंने आपको ये बताया था कि हमारे शरीर का जो है एक परसेंट जितना हमारा भार है उसका अगर हम एक परसेंट निकालें, जितना आएगा उतना जो है वो कार्बोहाइड्रेट से मिलकर बना होता है। इसके बाद हम लोग पढ़े थे जो सूखी लकड़ी होती है उसमें जो है अस्सी परसेंट तक जो है क्या होता है, सेलुलोज पाया जाता है ना। और हम लोग क्या पढ़े थे कि अगर हम लोग एक ग्राम जो है कार्बोहाइड्रेट लेते हैं तो उससे हमको जो है 4.1 किलो कैलोरी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। और इसके अलावा हम लोग क्या पढ़े थे, और एक बात ये पढ़े थे कि एक स्वस्थ मनुष्य को जो है एक दिन में 400 कैल-, किलो कैलोरी नहीं, 400 किलो कैलोरी नहीं, 400 ग्राम जो है 400 ग्राम कार्बोहाइड्रेट की आवश्यकता होती है। ठीक, हम लोग इतना पहली क्लास में पढ़ लिए थे कार्बोहाइड्रेट के विषय में। और हम लोग जो है इसके बाद हम लोग जो पढ़ रहे थे वो कार्बोहाइड्रेट जो है प्रकृति में कितन, कितने रूपों में पाया जाता है, हम लोग वो देख रहे थे। तो मैंने आपको पिछली क्लास में ही बताया था कि जो कार्बोहाइड्रेट है वह जो है प्रकृति में जो है तीन रूपों में पाया जाता है। पहला मैंने आपको बताया था एक सेलुलोज होता है, इसको हिंदी में सेलुलोज बोलते हैं। अगला है शर्करा, जिसको हम लोग शुगर बोलते हैं, ये अगला था। अगला जो है हमारा स्टार्च था, या इसी को हम लोग मंड बोलते हैं। मंड के विषय में मैंने ये बताया था कि ये फलों का संचित भोजन होता है, जैसे कंद हो गया, आलू हो गया, ये सभी क्या हैं, स्टार्च हैं। और अगर स्टार्च में जो है हम लोग तनु एच सी एल अम्ल मिला दें, तनु एच सी एल ये अम्ल होता है, ये पता ही है, अगर हम ये मिला दें तो ये सीधा किस में बदल जाता है, ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाता है। यानी कि आप देखेंगे कि अगर किसी के ऊपर थकान ज़्यादा हावी है तो उसको क्या खिलाया जाता है। गांव में देखिए जो मजदूर काम करते हैं उनको जो है भोजन के तौर पर क्या दिया जाता है, आलू खिलाया जाता है ना। कभी आपने सोचा कि ऐसा क्यों आलू दिया जाता है, या हो सकता है कि गुड़ दिया जाए, क्यों? क्योंकि जब कोई मजदूर जो है आलू का सेवन करता है तो वो स्टार्च खाता है, और स्टार्च जब पेट में जाता है तो अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे कि आमाशय जो होता है उसमें जो है एच सी एल अम्ल पैदा होती है, और जैसे ही ये आलू में क्या पाया जाता है, स्टार्च, स्टार्च जैसे ही एच सी एल अम्ल से क्रिया करेगी वो तुरंत क्या हो जाएगी, ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाएगी। इसी वजह से आप देखे होंगे कि आलू का सेवन करने से जो है तत्काल जो है ताजगी का एहसास होता है। और देखिए सेलुलोज के विषय में हमने बताया ही था कि <clears throat> ये जो है पादपों में पाई जाती है, पहली बात। सूखी लकड़ी में तो और ज़्यादा पाई जाती है, कपास में पाई जाती है, या जिसको आप रुई बोलते हैं, रुई में लगभग जो है अस्सी परसेंट तक सेलुलोज पाया जाता है। और ये मैंने पहले क्लास में ही बताया था कि यह प्रकृति में जो है सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। अब हम लोग जो है शर्करा के विषय में जो है हम डिटेल से पढ़ते हैं, क्योंकि शर्करा से जो है एग्जाम में प्रश्न ज़्यादा आता है। अब देखिए, अब हम लोग अगर शर्करा के विषय में बात करें, शुगर इसको बोलते हैं। शर्करा की पहली विशेषता ये है कि यह जो है जितनी भी शर्कराएं हैं ये किससे प्राप्त होती हैं, पेड़ पौधों से प्राप्त होती हैं। इसका केवल एक ही अपवाद है और वो है लैक्टोज या गैलेक्टोज।
गैलेक्टोज ये किसमें प्राप्त होती है? दूध से हमको प्राप्त होती है। ठीक। और अब देखिए, आइए हम जो है कुछ महत्वपूर्ण शर्कराओं के विषय में जो है जानते हैं, ये जानने का प्रयास करते हैं। सबसे पहला है जो है सुक्रोज। सुक्रोज को जो है हिंदी में सुक्रोज ही बोलते हैं, या जिसको हम लोग गांव की भाषा में जो है चीनी बोलते हैं। इसको एक और नाम से जाना जाता है टेबल शुगर। सुक्रोज को जो है टेबल शुगर के नाम से जाना जाता है। और इसका जो स्रोत है वो गन्ना है, चुकंदर है। अब आइए हम लोग अगली शर्करा की बात करते हैं। अगला है maltose. ये नाम है, अब साइंस की भाषा है तो ऐसे ही नाम मिलेंगे आपको। maltose जो है इसको हम लोग बोलते हैं ग्रेन शुगर। ये जो है यानी कि अनाज की शर्करा है। अब अनाज आप, आपको पता ही है कि अनाज क्या होता है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं जो है फ्रक्टोज की। इसको हिंदी में फ्रक्टोज ही लिखेंगे। इसको हम लोग जो है फ्रूट शुगर के नाम से जानते हैं। इसको फ्रूट शुगर के नाम से जाना जाता है। ये जो है फलों की शर्करा है। और यह जो है सबसे मीठी शर्करा भी इसी को कहते हैं। ये जो है सबसे मीठी शर्करा होती है। अब देखिए अगली शर्करा है ग्लूकोज। ग्लूकोज को जो है एक नाम से जाना जाता है, इसको हम लोग ब्लड शुगर के नाम से जानते हैं। ब्लड मतलब पता ही है, ब्लड मतलब रक्त। ये रक्त की शर्करा है। इसको रक्त की शर्करा क्यों कहते हैं? क्योंकि ये जो है हम लोगों के खून में पाई जाती है ना ब्लड शुगर, यानी कि रक्त में पाई जाती है। और किसमें पाई जाती है ये? अंगूर में। सर्वाधिक मात्रा में जो है ग्लूकोज जो है वो अंगूर में पाई जाती है। अगली शर्करा जो है वो dextrose है।
आप इंग्लिश को देखकर मत घबराइएगा dextrose, क्योंकि ये जो है एग्ज़ाम में भी इसी नाम से आता है। dextrose जो है वो हम लोगों का शहद में पाया जाता है। अगली शर्करा जो है वो है राइबोज, इसको हिंदी में भी राइबोज ही बोलेंगे। राइबोज जो है यह आरएनए में पाई जाती है। आरएनए डीएनए क्या होता है, ये हम लोगों के शरीर में पाई जाती है। ये हम लोग आगे जब प्रजनन तंत्र पढ़ेंगे या जब कोशिका पढ़ेंगे तब हम लोग वहाँ पे आरएनए को देखेंगे। और एक देखिए, और एक शर्करा है मैनोज करके है, मैनोज, ये जो है भूरे शैवालों में पाई जाती है, भूरे शैवाल में। आप जो है इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आइए अब हम लोग जो है आगे बढ़ते हैं। ये जितनी भी शर्कराएं यहाँ पर बताई गई हैं, लगभग जो है <clears throat> सभी शर्कराओं पर एग्ज़ाम में प्रश्न पूछे गए हैं। वहाँ पर एग्ज़ाम में सीधे सीधे पूछ लेता है कि फ्रूट शुगर को किस, फ्रूट शुगर कौन है, या ग्रेन शुगर किसे कहते हैं, ऐसे ऐसे करके दे देता है, या ऐसा दे देता है कि कोई पदार्थ दे देगा, पूछेगा कि उसमें कौन सी शर्करा पाई जाती है। तो ये सब, ये सब जो है आप याद कर लीजिए। अब हम लोग जो है आगे पढ़ते हैं types of carbohydrate. Types of carbohydrate यानी कि अब हम लोग जो है इसके प्रकार की बात करते हैं। यानी कि जो प्रकृति में जो है जितनी भी शर्कराएँ पाई जाती हैं उनको हम लोग जो है चार रूपों में वर्गीकृत करके हम लोग पढ़ते हैं। पहला है जो है monosaccharide, दूसरा है disaccharide, तीसरा है oligosaccharide, oligosaccharide, अगला है जो है वो है polysacchride. अब ये इसका नाम है, इसको जो है हिंदी में ट्रांसलेट भी वो ऐसे ही लिखा जाएगा, यानी कि monosaccharide, ये disaccharide हो गया, आगे आप वही लिख लीजिए। ये ओलिगो लिखा है, आगे ओलिगो के आगे आप सैकेराइड लिख लीजिएगा। और ये पाली लिखा है, polysacchride. अब देखिए प्रश्न उठता है कि monosaccharide क्या होती है। यह जो है कार्बोहाइड्रेट की जो है ये सबसे जो है सरलतम अवस्था है। ये क्या है? इस ये कार्बोहाइड्रेट की सबसे सरलतम अवस्था है। इसे हम लोग जो है सामान्य शर्करा भी कहते हैं। इसके अंतर्गत कौन कौन से आते हैं वो देख लीजिए आप। जैसे हो गया हमारा ग्लूकोज हो गया, फ्रक्टोज हो गया, गैलेक्टोज हो गया, ये सभी सामान्य शर्कराएं हैं। गैलेक्टोज हो गया, उसके बाद राइबोज हो गया, मैनोज हो गया, ये सभी क्या है? सामान्य शर्कराएं हैं। इनको हम लोग monosaccharide बोलते हैं। अब देखिए disaccharide की अगर हम बात करें तो disaccharide में क्या होता है कि जब दो monosaccharide यानी कि जब दो सामान्य शर्कराएं आपस में मिलकर जो है एक दूसरी शर्करा का निर्माण करती हैं तब वो disaccharide होता है। जैसे देखिए अगर जो है ग्लूकोज और ग्लूकोज को मिलाया जाए तब इससे जो है maltose की प्राप्ति होती है, maltose शर्करा की प्राप्ति होती है। हिंदी में भी इसको maltose पढ़ेंगे, ये ग्लूकोज है, ग्लूकोज है। और देखिए अगर हम जो है ग्लूकोज और फ्रक्टोज इन दो सामान्य शर्कराओं को जो है अगर जोड़ा जाए तो हमको जो है सुक्रोज की प्राप्ति होगी। या हम लोग ऐसा कह सकते हैं कि सुक्रोज जो है वो दो सामान्य शर्करा ग्लूकोज और फ्रक्टोज का योग होता है। एग्जाम में जब प्रश्न आएगा तो ऐसे पूछ सकता है कि सुक्रोज जो है किन दो सामान्य शर्कराओं के योग से बनता है, तो आप बताएंगे ग्लूकोज और फ्रक्टोज। और जो maltose है, जो अनाज की शर्करा है, इसे हम लोग ग्रेन शुगर बोलते हैं, ये ग्लूकोज और ग्लूकोज के दो अणुओं से मिलकर बनता है। अगला है जो है ग्लूकोज है प्लस गैलेक्टोज है, ये दूध की शर्करा है। और ग्लूकोज आपको पता ही है कि इसको इसको रक्त की शर्करा कहते हैं, ये अंगूर में भी पाई जाती है। तो जो गैलेक्टोज है ये हमारा, ये इसके बाद लैक्टोज का फॉर्मेशन करता है, यानी कि लैक्टोज जो है, लैक्टोज आपको पता ही है, अभी मैंने कुछ देर बाद बता, कुछ देर पहले बताया था कि लैक्टोज जो है वो दूध की शर्करा होती है ना। तो जो दूध होता है उसमें ग्लूकोज भी मिला होता है और गैलेक्टोज भी मिला होता है, दो शर्कराओं के योग से disaccharide लैक्टोज का निर्माण होता है। अब आइए हम लोग जो है oligosaccharide की बात करते हैं। मैं इसको, अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं, मैं इसको हटा रहा हूँ। अब देखिए अगला जो है वो है हमारा तीसरा है oligosaccharide. Oligosaccharide ये हमारा जो है ये कब मिलता है, मैंने क्या बताया अभी तक, जो monosaccharide होता है वो सामान्य शर्करा होती है, सर कार्बोहाइड्रेट की सबसे सरल अवस्था है। और disaccharide में क्या होता है, दो सामान्य शर्कराओं का योग होता है। जो oligosaccharide है इसमें जो है सामान्य शर्करा के तीन से लेकर नौ जो है अणु जो है आपस में मिलकर जो है वो oligosaccharide का निर्माण करते हैं। जैसे मैं उदाहरण के तौर पर लेता हूँ, अगर ग्लूकोज, गैलेक्टोज और फ्रक्टोज इन तीनों को मिलाया जाए तो जो है रेफिनोज बनता है। अब देखिए यहाँ पे एक और शर्करा का नाम आ गया रेफिनोज। पीछे वाले आप जो है इनसे परिचित ही हैं। देखिए मैंने बताया था सामान्य शर्करा जब बता रहा था monosaccharide, उसमें देखिए ग्लूकोज का भी नाम आया था, गैलेक्टोज का भी नाम आया था, फ्रक्टोज का नाम, ये फलों की मी, सबसे मीठी शर्करा फ्रक्टोज है, गैलेक्टोज है ये जो दूध में पाई जाती है, जो ग्लूकोज है या जो अंगूर वंगूर में पाई जाती है। जब इन तीनों का जो है योग होता है तब रेफिनोज शर्करा बनती है। अब ये प्रश्न उठता है कि रेफिनोज शर्करा किसमें पाई जाती है, ये जो है जो अंकुरित अनाज हैं उसमें, गाजर में, ब्रोकली आप लोग जानते होंगे या ना जानते हो तो आप लोग देख सकते हैं ब्रोकली नेट के माध्यम से, आजकल तो नेट का ज़माना है। तो देखिए रेफिनोज जो होता है हमारा वो ग्लूकोज, गैलेक्टोज, फ्रक्टोज का मिश्रण होता है रेफिनोज, ये oligosaccharide की श्रेणी में आता है। अब देखिए हम लोग बात करते हैं polysacchride की, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। जो शर्करा के प्रकार में जो आखिरी प्रकार है वो है polysacchride का, चौथा है polysacchride. इसको लिखा भी हिंदी में ऐसे वैसे ही जाएगा polysacchride आप लिख सकते हैं, आप लोग ऐसे जानते रहिए। Polysacchride जो होता है वो अगर नौ से अधिक जो है अणु हैं, यानी कि या ऐसे हम कहें कि more than nine atoms of monosaccharide, यानी कि monosaccharide के नौ से अधिक जब शर्कराएं मिलेंगी तो हमारा जो है वो polysacchride का निर्माण होगा। अब polysacchride भी जो है दो तरीके का होता है, polysacchride हमारा दो तरीके के होता है। पहला जो है इसमें वो है सेलुलोज। देखिए यहाँ पे सेलुलोज हम लोग पढ़े थे ना, प्रकृति में सबसे ज़्यादा मात्रा में सेलुलोज शर्करा पाई जाती है। तो सेलुलोज शर्करा किस प्रकार की शर्करा है? Polysacchride की। और जो है अगला हम लोग पढ़े थे स्टार्च, या यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे ग्लाइकोजन। अभी हम लोग इन सब के बारे में सेलुलोज से तो आप परिचित ही हैं। यहाँ पे एक और होती है काइटिन। सेलुलोज से आप परिचित ही हैं कि सेलुलोज जो है पादप कोशिका में पाई जाती है। और इसके पहले भी मैंने बताया था कि सेलुलोज जो है, सेलुलोज का पाचन जो है हम लोग मनुष्य नहीं कर पाता, क्योंकि क्योंकि उसके पास अपेंडिक्स, इसके पाचन के लिए जिम्मेदार अंग होता है मनुष्य हमारे शरीर में अपेंडिक्स, वो अब जो है अवशेषी अंग के रूप में रह गया है। लेकिन जन, जंतुओं में क्या होता है, उनके पास जो है इसके पाचन के लिए जिम्मेदार अपेंडिक्स अंग होता है जो इसका पाचन करता है। काइटिन क्या है, इससे जो है आप कीट ऊट देखे होंगे, उनके जो है पंखों का निर्माण जो है वो काइटिन से होता है। और काइटिन कैसी शर्करा, कैसी कार्बोहाइड्रेट है ये, ये polysacchride है। ठीक, अब देखिए स्टार्च से आप परिचित हैं कि जो फलों का संचित भोजन होता है वो स्टार्च के रूप में होता है, ये स्टार्च भी polysacchride की शर्करा है। अब देखिए, अब ग्लाइकोजन देखिए, जब हम लोग भोजन ग्रहण करते हैं तो हमको क्या मिलता है, ऊर्जा मिलती है। ऊर्जा किस रूप में मिलती है, जैसे भोजन हमारा जब पचित होता है तो वो जो है ग्लूकोज के रूप में टूटता है। तो जो हमारा ग्लूकोज है वो हमारे ब्लड में जो है संचित होता है। अब ब्लड में जब शुगर ज़्यादा हो जाता है तो हमारा जो एक अंग है वो है अग्नाशय, जिसको हम लोग पैंक्रियाज बोलते हैं। पैंक्रियाज ये क्या करता है कि एक हार्मोन स्रावित करता है। क्या स्रावित करता है? हार्मोन। उसका नाम है इंसुलिन। ये इंसुलिन क्या करता है कि ग्लूकोज जो है, जो हमारे ब्लड में जो है, जो ग्लूकोज है हमारे ब्लड में, पहली बात तो ग्लूकोज है, ये ब्लड में है। हमारा पैंक्रियाज क्या करता है, इस ग्लूकोज को जो है बदल किस में देता है? ग्लाइकोजन में। ग्लाइकोजन में एग्जाम में पूछा जाता है कि इंसुलिन हार्मोन क्या कार्य करता है, ये हमारे रक्त में उपस्थित ग्लूकोज शर्करा को जो है किस में बदलता है? ग्लाइकोजन में। और ये कहाँ संचित होता है? ये जो है यकृत में संचित होता है। यकृत जिसको हम लोग लीवर बोलते हैं, ठीक, ये इसमें संचित होता है। और फिर जब हमको ऊर्जा की आवश्यकता होती है तो यही पैंक्रियाज जो है एक और हार्मोन स्रावित करता है, ग्लूकागान। ग्लूकागान, इसको हिंदी में भी ग्लूकागान ही लिखेंगे। ये क्या करता है कि जो हमारा ग्लाइकोजन में संचित हो गया है जाके लीवर में हमारा अतिरिक्त ग्लूकोज, इसको ग्लाइकोजन को फिर से क्या करता है, कन्वर्ट कर देता है किसमें? ग्लूकोज में। ठीक, ये जो ग्लूकागान है हमारा, ये भी एक तरीके का क्या है, हार्मोन है। ये क्या करता है कि जो ग्लाइकोजन में हमारे यकृत में संचित है ग्लूकोज, उसको फिर से क्या करता है, ग्लूकोज में परिवर्तित कर देता है और हमको हमारी जो ऊर्जा की आवश्यकता है वो पूर्ति हो जाती है। ले लीजिए स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिए। अब देखिए हम लोग इसके आगे बात करते हैं। आप सुने होंगे जो है कृत्रिम मधुरक, या नहीं सुने होंगे तो अभी मैं बताऊंगा कि कृत्रिम मधुरक क्या होता है। कृत्रिम मधुरक, artificialsweetener, जैसा नाम से ही स्पष्ट है कि आर्टिफिशियल है, यानी कि ये बनाया गया होगा, और स्वीटनर यानी कि मधुरक, यानी कि ऐसा कुछ चीज़ बनाया गया होगा जो मीठा मीठा लगता होगा। तो यह जो है यह ऐसी शर्करा है जो प्रकृति में नहीं पाई जाती, इसको जो है बनाया जाता है। और ये दो हैं, पहला है एस्पार्टेम और अगला है सैक्रीन। हिंदी में मैं लिख दे रहा हूँ सैक्रीन। सैक्रीन का नाम आप लोग सुने होंगे कि जो आइसक्रीम वगैरह बनती है उसमें क्या होता है, उसमें सैक्री सैक्रीन होता है। ये जो है बहुत मीठी होती है, लेकिन ये शर्करा नहीं होती है, ये शर्करा नहीं होती, इस वजह से जो है इसमें ग्लूकोज नहीं होता, ये शुगर फ्री होती है एक तरीके से। इसकी स्पेलिंग है सैकरीन। ये दो ये दो जो हैं वो कृत्रिम मधुरक हैं, यानी कि ये जो है पहली बात तो ये प्राकृतिक रूप से ये शर्कराएँ पाई नहीं जाती, इनको जो है लैब में बनाया जाता है या कंपनी में जो है बनाया जाता है। तो आज हम लोग जो है कार्बोहाइड्रेट पढ़े, कार्बोहाइड्रेट के तीन रूप जो पाए जाते हैं वो पढ़े, उसके बाद हम लोग कार्बोहाइड्रेट के प्रकार पढ़े। कार्बोहाइड्रेट जो है मैंने बताया कि चार तरीके का होता है, पहला जो है monosaccharide, दूसरा disaccharide, तीसरा oligosaccharide, चौथा polysacchride. जब सामान्य शर्करा है सरलतम अवस्था में है तो वो monosaccharide है, और जब दो सामान्य शर्कराएं जुड़ेंगी तो वो disaccharide है। जब तीन या तीन से ज़्यादा नौ तक अगर सामान्य शर्कराएं आपस में जुड़ेंगी तो वो जो है oligosaccharide है, जैसे मैंने राइफिनोज बताया था जो गाजर में पाई जाती है और अंकुरित अनाज में पाई जाती है। चौथा मैंने बताया polysacchride, उसमें मैंने ये बताया कि जो है ग्लूकोज बता, ये ग्लाइकोजन बताया, स्टार्च बताया, सेलुलोज बताया, काइटिन बताया, ये सब तो एग्जाम में इन सबसे सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं। आज के लिए इतना ही। और आप लोग जो है अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। आगे हम लोग जो है अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक धन्यवाद।